तड़का लगाने के ये तरीके बढ़ा देंगे आपकी साधारण सी दाल का स्वाद। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, अगर आप इस चैनल में नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साधारण सी दाल हो या फिर रायता, इसमें तड़का भर लगाने से स्वाद बदल जाता है। तो चलिए जानें ऐसे ही रसोई से जुड़े खास टिप्स जो आपकी मदद करेंगे। एक, जब भी दाल बनानी हो, इसे कुछ देर पानी में भिगो कर रखें। फिर सामान्य रूप से पका लें, इससे दाल अच्छी बनती है। दो, दाल में जीरा, राई, प्याज और करी पत्ते का तड़का लगाएँ, इससे दाल का स्वाद दो गुना हो जाएगा। तीन, दाल को उबालते समय उसमें एक चुटकी हींग डाल दें, इससे उसकी पाचक क्षमता बढ़ती है। दाल का स्वाद बढ़ाने के लिए इसमें आप आधा चम्मच तेल भी मिला सकती हैं। चार, रायते में पुदीने के पत्ते या पुदीने का पाउडर डालने से उसका स्वाद बढ़ जाता है। पाँच, साबूदाने की टिक्की बनाने के लिए उसमें एक ब्रेड का टुकड़ा मिला दें, इससे टिक्की फटती नहीं है। छः, भिंडी काटने के तुरंत बाद उसमें नींबू का रस मिला दें, इससे भिंडी का लेसलापन खत्म हो जाता है। सात, बेसन का नर्म चीला बनाने के लिए उसमें थोड़ा ताज़ा दही मिलाएं। आठ, खीर बनाते समय चीनी हमेशा अंत में ही डालें, क्योंकि चीनी पहले डालने से चावल ठीक तरह से पक नहीं पाते हैं। नौ, कुरकुरा मूंग का दाल का चीला बनाने के लिए उसमें दो स्पून चावल का आटा मिला दें। दस, यदि देसी घी को अधिक दिनों तक ताज़ा रखना चाहते हैं तो उसमें एक टुकड़ा सेंधा नमक व गुड़ मिला दें।